ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। जय माता रानी दोस्तों, आपके अपने चैनल Dharm Sadhna में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों, 3 मई 2022 मंगलवार के दिन अक्षय तृतीया का पावन पर्व है। शास्त्रों के अनुसार अक्षय तृतीया का बहुत अधिक महत्व माना गया है। आज के दिन किए गए जो कार्य होते हैं उन कार्यों में हमें सफलता की प्राप्ति होती है और आज अगर हम कोई खरीदारी करते हैं तो इससे हमारे जीवन में हमेशा सुख समृद्धि बनी रहती है, माँ लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। शास्त्रों के अनुसार आज के दिन हम जो भी शुभ कर्म करते हैं, जो भी मंत्र जाप करते हैं या किसी को दान देते हैं, किसी गरीब की मदद करते हैं या कोई पूजा पाठ करते हैं, कोई धार्मिक अनुष्ठान करते हैं, कोई यज्ञ इत्यादि करते हैं, तो उसका फल हमें इस जन्म में तो प्राप्त होता ही है, इसके अलावा जन्म जन्मांतर तक उसका फल हमें प्राप्त होता रहता है। क्योंकि अक्षय शब्द का अर्थ होता है जिसका कभी क्षय न हो। तो आज जो हम कार्य करते हैं उन कार्यों का कभी नाश नहीं होता है, कभी क्षय नहीं होता है। इसलिए आज के दिन किए गए कार्यों का फल हमें जन्म जन्मांतर तक प्राप्त होता रहता है। दोस्तों, बहुत महत्वपूर्ण होती है अक्षय तृतीया, क्योंकि आज के दिन अबूझ मुहूर्त माना जाता है। मतलब किसी भी प्रकार के कोई भी शुभ कार्य हो, कोई भी मांगलिक कार्य हो, कोई भी खरीदारी करनी हो, कोई पूजा पाठ इत्यादि करना हो, कोई धार्मिक यज्ञ अनुष्ठान आप करना चाहते हैं, तो इन किसी भी कार्यों के लिए आपको पंचांग देखने की आवश्यकता नहीं होती है। ये पूरा दिन बहुत शुभ होता है, इसलिए आज के दिन आप कोई भी कार्य बिना पंचांग देखे कर सकते हैं। और शास्त्रों के अनुसार अक्षय तृतीया माँ लक्ष्मी को अत्यंत ही प्रिय है। आज के दिन अगर आप सुख समृद्धि के लिए माँ लक्ष्मी की पूजा आराधना करते हैं, कुछ विशेष उपाय करते हैं, तो निश्चित ही अपार धन संपदा की प्राप्ति होती है। क्योंकि शास्त्रों के अनुसार अक्षय तृतीया को दीपावली से भी बड़ा पर्व माना गया है माँ लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए। तो अगर आप किसी भी प्रकार से आर्थिक रूप से परेशान हैं तो आपको माँ लक्ष्मी की आराधना आज जरूर करनी चाहिए। आज के दिन किया गया एक छोटा सा भी उपाय आपके जीवन में बहुत बड़ा बदलाव ला सकता है। तो आज की वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ कुछ बहुत ही छोटे छोटे उपाय और शास्त्रों में वर्णित उपाय, जो कि अक्षय तृतीया के दिन अगर हम करते हैं तो इस जन्म में तो माँ लक्ष्मी की अपार कृपा हमें प्राप्त होती ही है और इसके अलावा जन्म जन्मांतर तक हमें इसका शुभ फल भी प्राप्त होता रहता है। तो आज की वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी ज़रूर कीजिए, शेयर भी ज़रूर कीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल बटन को भी प्रेस कर लीजिए। तो इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त होगी। और अब जानते हैं कि अक्षय तृतीया के दिन हमें क्या करना चाहिए। देखिए, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि अक्षय तृतीया की तिथि माँ लक्ष्मी को बहुत ही प्रिय है। माँ लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए आज के दिन लोग बहुत सारी खरीदारी करते हैं। अपने शक्ति सामर्थ्य के अनुसार सोने, चांदी, धातुओं की खरीदारी करना बहुत श्रेष्ठ माना जाता है।
लेकिन अगर आप सोने चांदी की खरीदारी नहीं कर पाते हैं, जैसे कि आपके पास इतना सामर्थ्य नहीं है कि आप सोने या चांदी खरीद सकें, महंगे रत्न आभूषण इत्यादि खरीद सकें, तो ऐसे में आपको कोई ना कोई वस्तु तो ज़रूर खरीदनी चाहिए। जो भी आपके पास सामर्थ्य हो, अगर आप बहुत कुछ नहीं खरीद पाते हैं तो कम से कम एक सोने की आप नाक की लौंग खरीद सकते हैं या चांदी की बिछुआ खरीद कर ले आइए। और अगर आपके पास बिल्कुल भी सामर्थ्य नहीं है कि आप सोने या चांदी की कोई भी वस्तु खरीद सकें, तो ऐसे में आप अपने घर में चने की दाल ज़रूर खरीद कर लाइए और थोड़ी सी साबुत हल्दी खरीद कर लाइए। ये दो चीज़ें बहुत महंगी नहीं है, बहुत आसानी से आप खरीद सकते हैं। थोड़ी सी भी चने की दाल आप लेकर आते हैं और साबुत हल्दी लेकर आते हैं तो उसे श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी के चरणों में अर्पित कीजिए। प्रार्थना कीजिए श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी से कि हे श्री हरि विष्णु, हे माँ लक्ष्मी, स्थायी रूप से आप मेरे घर में विराजित हो, मेरे घर में सुख समृद्धि धन संपदा का आगमन हो, ऐसी कृपा श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी की प्राप्त हो आपको, इसके लिए प्रार्थना कीजिए। देखिए, सोने के स्वरूप ही माना गया है हल्दी को भी और चने की दाल को भी। तो आज अगर आप चने की दाल और हल्दी खरीद कर लाते हैं, माँ लक्ष्मी को अर्पित करते हैं, श्री हरि विष्णु को अर्पित करते हैं और उसके बाद से थोड़ी सी हल्दी जो है वो अपने धन रखने के स्थान पर किसी लाल कपड़े में या पीले रेशमी कपड़े में बांध कर रखते हैं, तो यकीन मानिए इस साल आपके पास बेशक सामर्थ्य ना हो सोने या चांदी खरीदने की, पर अगली अक्षय तृतीया पर आपके पास इतनी सामर्थ्य होगी कि आप सोने या चांदी खरीद सकते हैं। विश्वास कीजिए और इस उपाय को इस बार ज़रूर कीजिए अगर आप बिल्कुल भी सोना या चांदी नहीं खरीद पा रहे हैं तो। दोस्तों, आज के दिन श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी की पूजा जरूर करनी चाहिए। माँ लक्ष्मी का दिन होता है ये। श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी की संयुक्त रूप से पूजा करें। अपने घर में, अपने घर के मंदिर में या अलग से चौकी लगा लीजिए। विधि विधान से भगवान श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी की पूजा कीजिए। आज आप कलश की स्थापना भी कर सकते हैं। दीप कलश की स्थापना कीजिए, जैसे कि एक कलश पर आप आम के पांच पत्ते रखिए और कलश में जल भर लीजिए, उसमें एक सिक्का और सुपारी रख दीजिए और उसके बाद उस कलश पर एक पूर्ण पात्र रखकर उसके ऊपर आप दीपक की स्थापना कर दीजिए। पूर्ण पात्र में चावल रखा जाता है, इस बात का ध्यान रखिए। और दीपक कलश के ऊपर रखने के बाद विधि विधान से दीपक का भी पूजन कीजिए, कलश का भी पूजन कीजिए और श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी की विधिवत पूजा आराधना कीजिए। जैसे कि धूप, दीप, पुष्प, अक्षत, ये सभी चीजें माँ लक्ष्मी को अर्पित कीजिए। और इसके बाद श्री हरि विष्णु को भी पीले पुष्प अर्पित कीजिए। और अगर आपके पास उपलब्ध हो तो सफ़ेद कमल के पुष्प भगवान श्री हरि विष्णु को आज अर्पित करना चाहिए। मतलब अक्षय तृतीया के दिन अगर आप सफ़ेद कमल के पुष्प श्री हरि विष्णु को अर्पित करते हैं तो इससे आपके घर में हमेशा सुख समृद्धि बनी रहती है। किसी भी प्रकार का अभाव आपके जीवन में नहीं होता है। किसी भी प्रकार का अभाव का मतलब होता है धन समृद्धि, संतान सौभाग्य, सभी चीजों की प्राप्ति हो जाती है अगर आज के दिन आप अक्षय तृतीया के दिन कमल के सफेद पुष्प भगवान श्री हरि विष्णु को अर्पित करते हैं तो। और आज के दिन माँ लक्ष्मी को गुलाबी कमल के पुष्प अर्पित करने चाहिए। इससे माँ लक्ष्मी की अपार कृपा जीवन पर्यंत जन्म जन्मांतर तक आपको प्राप्त होती है। तो अगर उपलब्ध हो तो ऐसी अवस्था में हमें जरूर अर्पित करना चाहिए और अगर ना उपलब्ध हो तो ऐसे में आप पीले पुष्प भगवान श्री हरि विष्णु को अर्पित करें, माँ लक्ष्मी को गुलाब के पुष्प अर्पित करें और विधि विधान से उनकी पूजा आराधना करें। उनके सामने बैठकर आपको मंत्र जप करना है। मंत्र है ओम ह्रीं श्रीं लक्ष्मी वासुदेवाय नमः। इस मंत्र की आप एक माला जप कर लीजिए, क्योंकि ये संयुक्त मंत्र है भगवान श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए। स्क्रीन पर मैं आपको ये मंत्र दे दूंगी। इस मंत्र का एक माला भी अगर आप जप कर लेते हैं आज के दिन तो भगवान श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी का स्थायी वास आपके घर में हो जाता है। आज आपको चाहिए कि माँ लक्ष्मी को स्फटिक की माला अर्पित करें और उसी माला से इस मंत्र का जप करें। जब मंत्र जप आपका पूर्ण हो जाता है, पूजा पूर्ण हो जाती है, तो उसके बाद आप इस स्फटिक की माला को स्वयं धारण करें और प्रतिदिन आप इसको धारण करें। रात्रि में बस सोते समय इसे उतार दीजिए और उसके बाद आप दिन में इसे धारण करें स्नान इत्यादि करने के बाद, तो माँ लक्ष्मी की हमेशा आपके ऊपर कृपा बनी रहती है। दोस्तों, अक्षय तृतीया के दिन विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करने से सभी प्रकार के सुखों की प्राप्ति होती है और आज के दिन हमें माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा पाने के लिए श्री सूक्त या कनक धारा का पाठ जरूर करना चाहिए। वैसे तो आप कनक धारा या श्री सूक्त का पाठ दिन में कभी भी कर सकते हैं, लेकिन संध्या समय विशेष रूप से माँ लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए सर्वोत्तम समय माना जाता है। तो शाम के समय सूर्यास्त काल जब हो रहा होता है उस समय अपने घर के ईशान कोण में शुद्ध घी का एक दीपक प्रज्वलित करके और विधि विधान से भगवान श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी की संयुक्त रूप से पूजा कीजिए और खीर का भोग लगाना चाहिए आज हमें भगवान श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी को। उसमें केसर अवश्य डालिए। उसके बाद वहीं बैठकर श्री सूक्त के सोलह पाठ कीजिए। अगर आप कनक धारा स्तोत्र का पाठ करना चाहते हैं तो आप ग्यारह पाठ भी कर सकते हैं या चाहें तो इससे कम भी कर सकते हैं। कोई आवश्यकता नहीं है कि आप इतने पाठ करें, मतलब कम से कम तीन पाठ अवश्य करना चाहिए और अधिक से अधिक आप जितना कर सकते हैं, जितना भी आपके पास समय हो। और अगर आप पाठ पढ़ नहीं पाते हैं, उच्चारण नहीं कर पाते हैं या आपके पास समय नहीं हो, तो ऐसे में आप मोबाइल पर चलाकर कनक धारा स्तोत्र या श्री सूक्त का पाठ सुन सकते हैं। और इस चैनल पर भी अपलोड है ये वीडियो, तो आप चाहें तो इसी चैनल से सुन सकते हैं। सोलह बार श्री सूक्त का पाठ किया हुआ वीडियो अपलोड है, आप चाहें तो उस वीडियो को चलाकर थोड़ी देर अपने घर में रखें, जिससे कि माँ लक्ष्मी के मंत्रों की ध्वनि आपके पूरे घर में गूंजे। देखिए, आज घर में कोई ना कोई मंत्र चलाकर अवश्य रखिए। घर में मंत्रों की ध्वनि जब गूंजती है तो घर में सकारात्मक ऊर्जा का वास होता है, माँ लक्ष्मी का आगमन होता है, श्री हरि विष्णु का वास होता है। तो प्रयास कीजिए लक्ष्मी मंत्र चला सके, गायत्री मंत्र चला सके, श्री सुंदरकांड का पाठ आप चला सकते हैं अपने घर में। कोशिश करें कुछ समय के लिए तो जरूर घर में मंत्रों की ध्वनि गूंजनी चाहिए। तो सुबह या शाम, मतलब पूरे दिन में कभी भी एक या दो घंटे के लिए अपने घर में कोई भी मंत्र चलाकर छोड़ दीजिए।
और एक और चीज़ का ध्यान रखिए, आज अक्षय तृतीया है, माँ लक्ष्मी अपने भक्तों के घर में आती हैं, तो आज के दिन आपको अपने घर का वातावरण सुगंधित रखना है। मतलब घर में आप गुलाब के इत्र का प्रयोग कर सकते हैं, गुलाब जल का प्रयोग कर सकते हैं या कोई सुगंधित धूप बत्ती या अगरबत्ती जलाकर रख सकते हैं। तो पूरे दिन आपके घर में एक अच्छी खुशबू बनी रहे, इस बात का ध्यान रखिए। और घर की साफ सफाई आप पहले ही कर लीजिए, जैसे एक दिन पहले ही घर की साफ सफाई कर लीजिए। आज आपको विशेष ध्यान शाम के समय देना है कि घर का कोई भी हिस्सा अंधेरा ना हो। घर के मुख्य द्वार पर अच्छी रोशनी की व्यवस्था रखिए और शाम के समय घर के मुख्य द्वार पर दोनों तरफ शुद्ध घी या तिल तेल का दीपक प्रज्वलित कीजिए और मन में ये भावना रखिए कि आज माँ लक्ष्मी आपके घर में आ रही हैं, आज से माँ लक्ष्मी आपके साथ आपके घर में रहेंगी। श्री हरि विष्णु के साथ माँ लक्ष्मी का स्थायी वास आज आपके घर में हो जाएगा। इस बात का विश्वास अपने मन में रखिए, क्योंकि जो हम सोचते हैं वही होता है। तो हमेशा अच्छा सोचना चाहिए ताकि हमेशा अच्छा ही हो। और आज के दिन माँ लक्ष्मी का आगमन आपके घर में हो रहा है, तो घर के मुख्य द्वार पर हल्दी और केसर से स्वास्तिक जरूर बना लीजिए। दिन में किसी भी समय बना सकते हैं आप। सुबह स्नान इत्यादि करने के बाद, जैसे घर में आप पूजा इत्यादि करते हैं तो पूजा करने के बाद थोड़ा सा हल्दी, थोड़ा सा केसर मिलाकर और घर के मुख्य द्वार पर दोनों तरफ स्वास्तिक बना लीजिए। घर के मुख्य द्वार पर जब हम स्वास्तिक बनाते हैं तो किसी भी प्रकार की नकारात्मक ऊर्जा हमारे घर में प्रवेश नहीं करती है। घर में जब सकारात्मक ऊर्जा होती है तभी माँ लक्ष्मी का आगमन भी हमारे घर में होता है और जिस घर में सकारात्मक ऊर्जा होती है वहीं पर माँ लक्ष्मी का स्थायी वास होता है। तो जब भी कोई शुभ तिथि आती है, कोई शुभ दिन आता है, तो उस दिन आपको घर के मुख्य द्वार पर स्वास्तिक जरूर बनाना चाहिए। और अक्षय तृतीया के दिन अगर आप किसी विष्णु मंदिर में, माँ लक्ष्मी के मंदिर में जाकर श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी के दर्शन करते हैं, मंदिर जाकर उनकी विधि विधान से पूजा करते हैं, तो बहुत श्रेष्ठ माना जाता है। तो अगर आपके घर के आसपास कोई भी भगवान श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी का मंदिर हो या श्री राम और सीता का मंदिर हो, राधा कृष्ण का मंदिर हो, तो ऐसे मंदिर में आप जाकर भगवान श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी के दर्शन कीजिए, उनकी विधिवत पूजा आराधना कीजिए। और आज के दिन आप मंदिर में अगर कुछ चीज़ों का दान करते हैं, जैसे कि कोई पूजा पाठ की वस्तु होती है, जैसे धूप बत्ती, अगरबत्ती, कपूर, घी इत्यादि का दान करते हैं, तो ये अक्षय दान माना जाता है। जन्म जन्मांतर तक इसका शुभ फल आपको प्राप्त होता है। हमेशा घर में, जीवन में सुख समृद्धि बनी रहती है। तो जितना भी संभव हो अपनी सामर्थ्य के अनुसार आज हमें दान करना चाहिए। तो संभव हो तो किसी धार्मिक पुस्तक का भी दान कर सकते हैं आप, जैसे कि भगवत गीता का दान किसी वेद पाठी ब्राह्मण को कर सकते हैं। और अगर आपके घर के आसपास कोई भी लक्ष्मी नारायण का मंदिर ना हो तो ऐसे में आपके घर के आसपास कोई भी मंदिर हो, वहां जाकर भी आप इन सामग्रियों का दान कर सकते हैं। जो भी आप दान करना चाहते हैं मंदिर में, किसी धर्म स्थान में दान करते हैं तो उसका फल बहुत अधिक प्राप्त होता है। विशेषकर पूजा पाठ की जो चीज़ें होती हैं, इनका दान हमें मंदिर में या किसी वेद पाठी ब्राह्मण को करना चाहिए। और किसी भी मंदिर में, घर के आसपास कोई भी मंदिर हो तो वहां जाकर आपको आज एक शुद्ध घी का दीपक अवश्य प्रज्वलित करना चाहिए। दोस्तों, ये सभी उपाय बहुत ही सरल हैं, बहुत ही अचूक हैं और शास्त्रों में वर्णित उपाय हैं। और आज का दिन अक्षय तृतीया का दिन है। आज के दिन अगर आप इनमें से कोई एक भी उपाय कर लेते हैं तो यकीन मानिए माँ लक्ष्मी की, श्री हरि विष्णु की कृपा आपके घर में, आपके जीवन में अवश्य बन जाएगी।
लेकिन आप प्रयास करें कि इसमें से ज़्यादा से ज़्यादा उपाय आप कर पाते हैं। जितने ज़्यादा से ज़्यादा उपाय आप आज के दिन कर पाएंगे उतना अधिक आपका जीवन आगे जो है वो सुखमय बनता है। और मैंने उपाय भी आपको वही बताए हैं जो हर व्यक्ति कर पाए, बहुत आसानी से कर पाए और आज के दिन का पूरा लाभ उठा पाए। तो आशा करती हूँ कि आज की वीडियो आपके लिए अवश्य उपयोगी होगी। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो, थोड़ी सी भी आपके लिए हेल्पफुल हो, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और शेयर भी ज़रूर कीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ। चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल बटन को भी प्रेस कर लीजिए। तो इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त होगी। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।